नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। Ukraine युद्ध डेढ़ साल से अधिक समय हो गया और आज पांच दिन है, यानी युद्ध अपनी विभीषिका की तरफ लगातार बढ़ रहा है और इसकी मिसाल है यह ड्रोन हमले। Ukraine ने बड़े पैमाने पर रूस पर ड्रोन हमले किए हैं, छह इलाकों को निशाने पे लिया है, आगजनी की फोटो और वीडियो आई हैं। क्या Ukraine युद्ध, Ukraine का काउंटर ऑफेंसिव और तेज हो रहा है और रूस के लिए मुश्किल होगी? इस पर हम बात करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, आज हम बात करेंगे Ukraine युद्ध की। Ukraine युद्ध को शुरू हुए डेढ़ साल से अधिक समय हो गया है और आज जब हम बात कर रहे हैं पाँच दिन है युद्ध का, और जो दिखाई दे रहा है कि रूस पर बड़े पैमाने पर ड्रोन से हमला हुआ है और शायद जब से युद्ध शुरू हुआ तब से सबसे बड़ा हमला इसे बताया जा रहा है। जैसा कि हमारे दर्शक देख सकते हैं इस नक्शे में काफी अंदर तक वार हुआ है और बड़े पैमाने पर जो वीडियोस आए हैं जिन पर हम आगे चर्चा करेंगे। ये जो ड्रोन हमला है इस बार रूस पर, लगता है कि काउंटर ऑफेंसिव जो Ukraine का है वो बहुत अंदर तक घुस के मार कर रहा है।
देखिए, ऐसा है कि ड्रोन वॉरफेयर एक हिसाब से नया है। लोगों को लगा था कि जो नॉर्मल वॉर होता है, युद्ध जहाज होते हैं, एयरक्राफ्ट होते हैं, सेनाएं जाते हैं, टैंक्स जाते हैं, इस तरह से जंग होगा। तो ये साफ है, एक्चुअली इसका शुरुआत ईरान ने किया था कि ड्रोन वॉरफेयर दुनिया में एक नया चीज लाया है। इस पे जो छोटे देश भी है उनका ये क्षमता है कि ड्रोन बनाना, और क्योंकि इसके कोई पायलट तो होता नहीं है, तो इसको आप भेजना कहीं भी भेज सकते हो, और क्योंकि ये छोटा है तो उसका क्या कहेंगे, रडार में पकड़ आसान से नहीं आता, नीचे जा सकता है, तो वो भी एक प्रॉब्लम होता है।
जी। रडार पे पकड़ भी नहीं आता है। जी।
तो और इसको बड़े संख्या में बना के भेजना भी संभव है।
जी।
तो इसीलिए जो कमज़ोर मुल्क माने जाएंगे तो उनकी भी ड्रोन अटैक करने की क्षमता है। और पिछले डेढ़ साल में हमने जो देखा है कि Ukraine पहले इसको टर्किश ड्रोन्स का इस्तेमाल किया था, वो ज़्यादा कामयाब कुछ दिन बाद नहीं हुए थे। हालांकि उनको पहले मौके पे काफ़ी उनको सफलता इसमें मिली थी, पर बाद में रूस ने उसका काट निकाल लिया, वो चला नहीं।
सफलता हासिल हुई थी।
रूस भी काफ़ी ड्रोन्स का इस्तेमाल कर रहा है, पर ये जो ड्रोन्स ड्रोन इस्तेमाल हुआ इस बार, लगता है कि Ukraine के पास इस वक्त खास कुछ ड्रोन्स दिया गया है, बन, किसी ने बना के दिया होगा, क्योंकि Ukraine तो इस वक्त बहुत ज़्यादा बड़े पैमाने पे ये उनकी इंडस्ट्रीज़ इस वक्त नहीं चल रहा है।
जी। हम्म।
और इसके पीछे ये भी मान के चलना पड़ेगा, क्योंकि ये Ukraine भी कह रहा है और अमेरिका और यूरोपियन यूनियन भी कह रहा है कि नेटो इसको पूरी तरह से मदद कर रहा है, कहाँ अटैक करना है, कैसे जाना है, उसके हथियार भी देना और उसके साथ साथ और जो सपोर्ट चाहिए टारगेटिंग करने के लिए वो भी दे रहा है।
जी। जी। जी।
ये सब देखते हुए आश्चर्य की बात नहीं है कि बड़े पैमाने पे ड्रोन हमला Ukraine कर पाया है और इसको मान के चलना पड़ेगा ये हमला होता रहेगा।
जी।
जंग अगर चलेगा तो Ukraine के ऊपर रूस के इस वक्त हवाई जहाज और मिसाइल के ज़रिए उसकी स्काइज के ऊपर कंट्रोल है, पर ड्रोन को रोकना आसान नहीं है। अब देख सकते हैं कि जहां जहां पर हमले हुए हैं काफ़ी दूर जाके हमले किए गए हैं।
जी। हाँ। जो खबरें हैं उसमें छह इलाके रूस के हैं जो उन्होंने या रूस के कब्जे वाले इलाकों पे।
हाँ, मैं चार यहाँ दिखा रहा हूँ, पर इस पे सबसे अहम जो है इस पे पेस, pskov एयर एयरबेस पे बड़े पैमाने पे ड्रोन्स की हमला हुए हैं और उसमें दिखाया गया है, जिसका दृश्य बाद में देख सकते हैं, उस पर काफ़ी क्या कहेंगे एयरक्राफ्ट डैमेज हुए हैं और उसमें आग आगजानी बड़े पैमाने पे आगजानी दिख रहा है।
जी। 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 बड़े पैमाने पे आगजनी है।
खास इसके अहमियत ये है कि ये काफ़ी दूर है Ukraine से। अगर क्रो फ्लाइज जिसे कहेंगे, अगर कौवा सीधा जाता है तो करीब 600 किलोमीटर दूर पड़ेगा, पर इस तरह से Ukraine से वहाँ जाने का बेलारूस से ऊपर जाना पड़ेगा, उनके लिए संभव नहीं है।
जी। जी।
तो ये तो ये घूम के जाके अटैक करेंगे रूस के अंदर ही।
या फिर
ये तो जो कहा जा रहा है एस्टोनिया, लैटविया के वहाँ से क्या ये अटैक चालित हुआ है, क्या वहाँ के ड्रोन जाके Ukraine ने वो उसके ज़रिए इनके सहारे ड्रोन को इस्तेमाल किया pskov के खिलाफ।
एस्टोनियस। जी।
प्रश्न चिन्ह है, किसी को अभी इस पे पता नहीं है ख़ास, और आप जानते ही मुश्किल है।
पता नहीं है, हाँ। और युद्ध में पता चलना भी मुश्किल है।
अभी भी नॉर्ड स्ट्रीम किसने अटैक किया उस पर अभी भी प्रश्न चिन्ह लोग कहते हैं, हालांकि हमें लगता है अमेरिका ने या नेटो के देशों ने किया होगा।
किसने जी। जी। जी।
पर सवाल यह है कि ड्रोन्स अटैक को रोकना क्या संभव है। अब सवाल यह है कि आपको याद होगा सऊदी अरेबिया की जो ऑयल की इंफ्रास्ट्रक्चर है उस पर यमन जो कि हूतीस, जिनके वो स्टेट भी नहीं है, उसके पीछे ना नेटो है ना रूस है, उन्होंने भी ड्रोन हमला किया है उनकी एयर ऑयल इंफ्रास्ट्रक्चर पे और एयरपोर्ट पर भी।
जी। जी। ऑयल इंफ्रास्ट्रक्चर पे। जी।
और उनके पास जो कहते हैं कि बेस्ट काउंटर मिसाइल जो है सऊदी के पास है, अमेरिका का जो लेके भी कुछ रोक नहीं पाए।
सऊदी के पास हाँ। कुछ भी कर नहीं पाए। हम्म।
तो ड्रोन एक ऐसा इस वक्त हथियार है, उसका अटैक रोकना लगता है मुश्किल है।
जी।
आप सौ भेजेंगे वो पाँच दस तो जाके कामयाब हो ही जाएगा, ये मान के चलना पड़ेगा। अगर रूस का, Ukraine का और नेटो का, हम जो बार बार कहते हैं नेटो इसमें पीछे है, नेटो की शक्ति क्योंकि Ukraine Ukraine के पीछे है, ये सब उनके लिए करना संभव भी है।
जी। हम्म।
हथियार भी मिल रहा है, ड्रोन्स भी मिल रहा है और नेटो की पूरी जो कहते हैं उसके
बाकी जो देश हैं वो भी उनके समर्थन में हैं।
पोजीशनिंग की जो समर्थन है ना, मतलब कहाँ जाएगा, उसको गाइड करना, कब सिग्नल देगा कि नीचे उतरो, इसको मारो, तो ये जो चीज़ें हैं, गाइडेंस जो सिस्टम है वो कहाँ से दी जा रही है, वो नेटो की सैटेलाइट से लेकर उनकी और जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसके ज़रिए दिया जा रहा है।
जी। जी। जी।
तो रूस जो भी करे, इस तरह के हमला मॉस्को पर भी लगातार होता ही रहा है, अब दूसरे हुआ, इस बार भी हुआ है, तो ये हमला चलता रहेगा।
जी। इस बार भी हुआ है। हम्म।
तो जंग अगर चलेगा तो रूस में भी नुकसान होगा, मान के चलना पड़ेगा।
जी।
पर सवाल यह है कि युद्ध में Ukraine का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है इस वक्त वो काफ़ी हद तक विध्वस्त हो चुका है, तो क्या इस वक्त शांति की बातचीत होगी या नहीं, ये प्रश्न चिन्ह है।
जी, तो आप जिस हमले का जिक्र कर रहे हैं, तकरीबन छह इलाके निशाने पे लिए गए हैं और अगस्त में तो 25 के करीब ड्रोन हमले बताए गए कि 25 के करीब ड्रोन हमले हुए हैं। तो ऐसा लगता है कि बड़े पैमाने पर तैयारी है और ख़ास तौर से जो अल जजीरा की भी खबर है, अभी तक ये बता रहे हैं कि छह इलाके उस पे हमले में आए हैं।
और यह है pskov एयरपोर्ट की दृश्य, जहां पर बड़े पैमाने पर आगजानी की भी आपको तस्वीर दिख रहा है।
जी। जी हाँ प्रवीण, मैं चाहती हूँ कि थोड़ा दर्शकों को हम नक्शे के जरिए ये भी बताएं कि जो खबरें आ रही हैं इस युद्ध को लेकर कि Ukraine का जो हिस्सा जिस पे रूस ने अपना प्रभुत्व जमाया है, उसमें जो उसकी डिफेंस है उस पर भी काफ़ी नुकसान हुआ है, जिसे दर्शक देख सकते हैं जो डार्क कलर का पूरा का पूरा इलाका है। तो यहाँ पर जो उपलब्ध जानकारियां हमारे पास हैं, युद्ध के बारे में हमेशा ही बोलना ज़रूरी है कि जो उपलब्ध जानकारी है, क्योंकि हम और आप वहाँ पर बता नहीं सकते, लेकिन जो खबरें वो बता रही हैं कि यहाँ पर भी रूस की डिफेंस लाइन को नुकसान हुआ है।
देखिए, अभी तक तो डिफेंस लाइन जिसे कहते हैं उसको लाइंस कहना चाहिए, क्योंकि तीन उनको जो कहा जाता है ड्रैगन्स टीथ, वो बार्ब्ड वायर, ट्रेंचेस, आपके माइंस से सुसज्जित जो इलाका है, उसको तीन लाइन ऑफ डिफेंस पे अभी तक ये जो क्या कहते हैं नया जो हमले हुए हैं, जिसकी बहुत दिन से तैयारी चल रही थी, उसमें अभी तक कोई खबर नहीं है कि वो कोई ब्रीच हुआ है।
माइंस।
अभी भी लड़ाई जो चल रही चल रही है वो इन इलाकों में जहां पर ये घुस के अटैक करने की कोशिश कर रहे हैं और यहाँ पर तो इन जगहों में ख़ास तौर से इस इलाके में लगता है इस वक्त मेन युद्ध जो है इस वक्त वहाँ पर हो रहा है। इसमें हमने पहले भी तस्वीरें देखे हैं, टैंक्स जो दिए गए थे, नए नए हथियारे दिए गए थे, ये सब लेके हमले होने के बावजूद इन जगहों पे कुछ खास उनको उपलब्धि नहीं मिली।
जी।
यहाँ पर इस वक्त जो कहना है कि रोबोटाइन एक गांव है, बहुत छोटा सा गांव है, रोबोटाइन, रोबोटिनो जो भी कहें, क्योंकि जानते हैं वहाँ पर भी बहस है प्रोनाउंसिएशन क्या होना चाहिए।
जी। हम्म।
तो ये जो गांव है करीब 500 लोगों का गांव है, गांव है रोबोटाइन एक गांव है जिसमें 500 लोगों की बसती थी, ठीक है ना।
ये गांव है। जी। जी।
अब तो इस जंग में कोई वहाँ बसा भी नहीं होगा। तो उसमें उस गांव को इन्होंने कैप्चर कर लिया है, उस पर काफ़ी लंबी लड़ाई चली थी। पर सवाल है कि डिफेंस लाइंस जो है इसके पीछे है, तो ये नहीं है कि डिफेंस लाइन को तोड़ा है। तो तीन डिफेंस लाइन जो है ये इन जगहों पे है और ये डिफेंस लाइंस को अभी भी तोड़ तोड़ने की भी अभी भी खबर नहीं है या कोई तस्वीर नहीं है हमारे पास।
जी।
तो हो सकता है ये टूटेगी, एक टूटेगी तो और दो रहेगी।
हम्म।
और ये सबसे ज़्यादा जिसको ड्रैगन्स टीथ कहते हैं, इसमें आपके बहुत सारे बैरियर्स होते हैं, वो तोड़ना आसान नहीं होता है।
हम्म। जी।
तो रूस बहुत दिन से इसकी तैयारी कर चुकी है। इसकी अहमियत क्या है अगर आप देखना चाहें तो ये अगर आप देखें तो यहाँ पर इनका टारगेट है इस शहर को कैप्चर करना। अगर इस शहर को कैप्चर कर पाएंगे तो ये जो कॉरिडोर है जो कनेक्ट करता है क्राइमिया को, क्राइमिया का जो ये पूरा कनेक्शन है आपका रूस के साथ, ये तोड़ नहीं, कर्च ब्रिज यहाँ पर है, ठीक है।
जी। जी। जो कर्च ब्रिज है यहाँ पर, कर्च ब्रिज, जी। हम्म।
तो ये जो कॉरिडोर है इसको अगर तोड़ सकते कहीं, उनका टारगेट है, तो रूस से क्राइमिया अलग हो जाएगा। ये लक्ष्य है, मिलिट्री लक्ष्य ये है।
हम्म।
पर ये जो रोबोटाइन से अगर आपको इसको इस तरह से तोड़ना है तो अभी भी काफ़ी दूर है ये लक्ष्य। और मेलिटोपोल को कैप्चर करने के पहले टोकमैक करके एक शहर है जो जंक्शन है उनकी आ, क्या कहेंगे रोड रेल इनकी जंक्शंस है, तो उसको पहले कैप्चर कर, करेंगे, इसके बाद मेलिटोपोल को कैप्चर करेंगे, ये उनका कोशिश है।
जी। डिजाइन है। हम्म।
पर अभी भी क्योंकि तीन डिफेंस लाइन बनी हुई है, इसमें हम नहीं कह सकते कि बहुत बड़ी प्रगति हुई है।
हम्म।
अगर एक डिफेंस लाइन तोड़ टूटती है और दो डिफेंस लाइन होगी, तो अभी भी देखने की ज़रूरत है कि ये ऑफेंसिव क्या बॉक डाउन कर जाता है या आगे चल पाता है।
जी। जी।
ये सवाल अब प्रश्न चिन्ह जो कहेंगे अभी भी बना हुआ है। इसको एक बहुत बड़ा कोई उपलब्धि नहीं मान सकते जब तक ये डिफेंस लाइन, इनकी तीनों डिफेंस लाइन बरकरार रहेगी, तब तक मानने मान के चलना पड़ेगा। ये इनका क्या जो अखबारें आप बताना शुरू करे हैं कि इनकी ऑफेंसिव की कैपेसिटी धीरे धीरे कम होता जा रहा है।
जी।
अभी उस तरह के हथियार देखने को नहीं मिल रहा है, टैंक्स उस तरह के देखने को नहीं मिल रहा है, इसलिए लगता है कि इनकी Ukraine की ऑफेंसिव बॉक डाउन करने की, रुक जाने की संभावना दिखाई पड़ रहा है।
और शायद इसीलिए उन्होंने ड्रोन ड्रोन हमला इतने बड़े पैमाने पर किया और पूरे अगस्त में ड्रोन हमले चलते रहे, जिसे लेकर।
हो सकता है, हाँ हो सकता है, पर यह तो है कि जंग अगर चलेगा दोनों तरफ तो नुकसान होगा ही।
जी।
Ukraine को नुकसान ज़्यादा होगा क्योंकि इस पर एयर कंट्रोल रूस की इस वक्त है, और नेटो कितने दिन तक कितना पैसा कितना हथियार दे सकता ये भी प्रश्न चिन्ह हम पहले भी कर चुके हैं। और उनकी क्या ऐसे गोला बारूद उनके हथियार के भंडार क्या है इतने सारे और देने के लिए जो क्लस्टर एमुनिशन दिए हैं, तो बाइडेन ने कहा हमारे पास दूसरे एमुनिशन है नहीं, तो हमें अगर हमें देना है तो क्लस्टर एमुनिशन देना पड़ेगा, चाहे वो गलत चीज़ है, इस्तेमाल नहीं करना चाहिए जंग में, पर हमारे पास चारा नहीं है।
जी। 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 जी।
तो ये जो चीज़ें हैं, तो ये देखते हुए जंग कितने दूर तक नेटो चला पाएगी, और जो कहते हैं कि NATO will fight Ukraine to the Russia, आखिरी यूक्रेनियन, तो वो देखना पड़ेगा।
हम्म। आखिरी आखिरी हाँ Ukraine के तक। तो अभी फ़िलहाल डेढ़ साल तो हो गए और ड्रोन हमले तेज हो गए हैं। अब हम चलेंगे अपने दूसरे मुद्दे की तरफ़। प्रबीर, हम लगातार पिछले कुछ समय से अफ्रीका के ऊपर चर्चा कर रहे हैं और फिर एक बार संक्षेप में चर्चा करेंगे क्योंकि एक अहम डेवलपमेंट फिर हुआ है। ये जो गेबॉन है, यहाँ पर भी विद्रोह हुआ और दर्शक देख सकते हैं कि ये पूरा जो इलाका है, इसमें सूडान को हटा दिया जाए तो ये सारा का सारा वह इलाका है जहाँ पर फ्रांस की कॉलोनी हुआ करती थी। और ये वो बेल्ट है जिसमें हमने पाँच छह देश दिखा रखे हैं जो पहले विद्रोह कर चुके हैं और इन तमाम विद्रोहों को फ्रांसीसी प्रभुत्व से बाहर निकलने वाले विद्रोह के तौर पे देखा जा रहा है। यहाँ से भी जो प्रबीर फ़ोटो आ रही हैं, वीडियोस आ रही हैं, उसमें दिखा रहे हैं कि इस विद्रोह का जनता वहाँ की बड़े पैमाने पर स्वागत कर रही है।
तो पहली बात तो gabon की बात करें, जो कि काफ़ी तेल वहाँ पर उपलब्ध है, तो ऑयल रिच देश है, तो उसमें फ्रांस या अमेरिका इन लोगों की एक स्टेक है, क्योंकि तेल आप जानते हैं ऊर्जा पैदा करता है, तो इसीलिए सबकी ज़रूरत है।
जी।
तो gabon में खासियत यह है कि उसमें एक फैमिली, जो बोंगो फैमिली है, बाप और बेटा, उसका करीब 50 साल से ज़्यादा उसका राज चला है।
हम्म। जी।
तो ये बोंगो फैमिली की राज जो है, इस ये लगता है कि जनता इससे असंतुष्ट थे और उनको ये लगता था कि चुनावी तौर से इसको नहीं निकाला जा सकता, कि चुनावी एक हिसाब से ढोंग था।
तो वो उसको कोई मायने नहीं है इस तरह के चुनाव कराने का। तो इसीलिए बोंगो फैमिली की 50 साल राज के खिलाफ ये आपका विद्रोह हुआ है।
विद्रोह हुआ है।
फ्रैंकोफोन अफ्रीका जो हम कह रहे हैं, इसका कंट्रोल जो फ्रांस फ्रांस ने रखा है अपने पास, उसका मुद्रा से लेकर मिलिट्री सब कुछ उनके प्रभुत्व एक हिसाब से से चलता है, तो उसके खिलाफ जो दबी आक्रोश है उसका विस्फोट अलग अलग जगहों पे अलग अलग तरीके से आ रहा है।
जी।
लगता है गाबो भी इसीलिए उसका आ, उसी हिस्से में आता है, उसी कड़ी में आगे आता है।
उसी उसी कड़ी में आगे बढ़ा। जी।
दूसरी बात है कि इन जगहों को आप देखेंगे, कोई भी ऐसे दुनिया में देश नहीं होता जिसकी बॉर्डर्स इस तरह के स्ट्रेट लाइन होता है।
जी।
मालूम है यहाँ पर क्यों स्ट्रेट लाइन्स है? क्योंकि यूरोपियन देश में बर्लिन में बैठ के मैप के ऊपर ऐसे ऐसे लकीरें खींची थी और कहा था ये आपकी, ये हमारी, ये उसकी, तो बंदर बांट किया था अफ्रीका की।
लकीरें खींची गई होंगी, स्केल से खींची गई।
इसीलिए इस तरह के देश बने हैं जिनकी उस तरह से कोई आइडेंटिटी नहीं है, सिर्फ आइडेंटिटी है कि मैप पे वो फ्रांस का था या इंग्लैंड का था, ये तो पोर्टुगल पोर्टुगल का था, स्पेन का था, या जर्मनी का था।
जी।
तो ये इन देशों में उस तरह के आइडेंटिटी नहीं हुआ है, नेशनल मूवमेंट जैसे हमारे यहाँ पैदा किया है।
जी।
तो ये इसीलिए आर्मी उनके यहाँ पर लगता है एक नेशनलिस्ट फोर्स की तरह देखा जाता है कि ठीक है, मिडिल क्लास से आता है, ज़्यादातर मिलिट्री ऑफिसर्स वहाँ पर जो है मिलिट्री जो फाइट करने वाले भी है, तो उनका एक नेशनलिस्ट रवैया हो सकता है, हो सकता है, ये लगता है लोगों को।
हम्म हम्म।
और इसीलिए इस तरह के जो बोंगो फैमिली की जो प्रभुत्व रहा है, पचास साल साल का शासन है, उनको लगता है शायद मिलिट्री रूल से हमें एक अलग ढांचा देखने को मिलेगा।
पचास साल का शासन हाँ हाँ।
और जो आपने पहले कहा कि इनकी फ्रांस के साथ बड़ी साठगांठ थी मिलिट्री की, इन फैमिलीज की जो वहाँ पर राज कर रहे थे, तो फ्रांस के नियो कॉलोनी के रूप में इन सब देश चल रहे थे जो फ्रैंकोफोन अफ्रीका है।
हम्म।
तो लगता है ये भी उसके खिलाफ एक आवाज़ या कहेंगे या बंदूक इस वक्त वो उठ रही है और देखना पड़ेगा वो जाती किधर है, क्योंकि जब मिलिट्री पावर इस तरह से आता है किस दिशा में जाएगी, क्या जनता के हित में प्रगतिशील काम करेगा, जैसे फॉर इंस्टेंस थॉमस संकारा में किया था, जिसका हम चर्चा पहले कर, कर चुके हैं बुर्किना फासो में।
जी। हाँ। जी। हम्म। जी। बुर्किना फासो में, जी।
हाँ, तो इस तरह के होगा ये, वो फिर जाके फ्रांस या अमेरिका के कब्जे में जाएगा। बहुत सारे ऑफिसर्स अमेरिका ने इनको ट्रेन किया है, तो क्या अमेरिकन इन्फ्लुएंस चलेगा या अपने जनता की प्रेशर पे काम करेगा, ये देखने की बात है।
जी। फिलहाल ये दिखाई दे रहा है कि अभी तक की जो गुलामी है उससे वो लोग बाहर आने के लिए कोशिश कर रहे हैं और ये नक्शा अपने आप में बताता है कि कितने बड़े पैमाने पर कॉलोनीज बनाई गई थी और उन कॉलोनीज में से कुछ देश निश्चित तौर पर बाहर आ रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। Ukraine युद्ध की मार हो या फिर अफ्रीका का ये हिस्सा जो लगातार बता रहा है कि गुलामी की जंजीरें उनसे मुक्ति पाने के लिए किस तरह का संघर्ष चल रहा है, किस तरह का युद्ध चल रहा है, यह एक बड़ा संदेश दे रहा है कि देश में, दुनिया में जो कूटनीति है वह एक बार अगर युद्ध की राह में चली जाए तो वापस शांति की दिशा में आने में बहुत समय लगता है। देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए पड़ताल दुनिया भर की, क्योंकि इस तरह के एक्सक्लूसिव मैप सिर्फ हम ही आप तक ला सकते हैं। शुक्रिया।